हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ एकदम रबड़ीदार और मलाईदार आज kulfi आइसक्रीम की रेसिपी। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल तरीके से आज मैं बनाने वाली हूँ। सिर्फ एक किलो दूध में आप पाँच से छः लोगों के लिए बना के तैयार कर सकते हो। खाने में एकदम मावे जैसी लगती है। तो आइए यहाँ पे इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने कढ़ाई को रख दिया है गर्म होने के लिए और इसमें मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया है, थोड़ा सा पानी डाला है। और पानी डालने के बाद यहाँ पे मैं एक लीटर के करीब दूध लूँगी। अगर पाँच से छः लोगों के लिए बना रहे हो आप तो एक लीटर दूध का यूज करिएगा। अगर कम क्वांटिटी में बनाना है तो उस हिसाब से आप दूध की क्वांटिटी बढ़ा या कम कर सकते हो। दूध हुआ वो अच्छे से बॉईल होने के लिए हमने रख दिया है। जब इसमें एक अच्छे से बॉईल आने लगेगा, जब तक हम इसको चलाते रहेंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने हाई कर लिया था, इससे दूध जल्दी से पक जाएगा, जल्दी से गर्म हो जाएगा। और इसको इस तरीके से आप चलाते रहिएगा। जब दूध अच्छे से गर्म हो जाएगा तो गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे अच्छे से बॉईल होने के लिए इसको छोड़ देंगे। अब यहाँ पे देखिए थोड़ी-थोड़ी मलाई आती जाएगी। जैसे ही दूध गर्म होगा तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार से इसको चलाते हुए इस मलाई को हम दूध में ही मिक्स कर देंगे। और जो किनारे पे हमारा दूध लगता जाएगा उसको भी इस तरीके से हटाते हुए हम दूध में ही आ, इसको मिक्स कर देंगे, जिससे जो हमारी आइसक्रीम है वो हमारी मलाईदार बनेगी और बहुत ही टेस्टी लगती है। इस प्रकार से अगर आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। यहाँ पे दूध को देखिए, मेरा दूध बॉईल होने लगा है, अच्छे से बॉईल होने लगा है। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो कर दिया था। आप चाहो अगर पूरे दूध को ही आप हाई फ्लेम पे ही चला के इसको रबड़ीदार बना सकते हो। या अगर आपके पास टाइम नहीं है, बीच बीच में आपको और भी काम रहते तो इसको लो फ्लेम पे इस तरीके से एक बीच में आप एक से दो बार चलाते जाइएगा और इस तरीके से ये रबड़ी बनके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक किलो दूध से रबड़ी बना के तैयार करूँगी। और यहाँ पे देखिए दूध अच्छे से बॉयल होने लगा है। बीच बीच में हम इसको चलाते जा रहे हैं जिससे दूध हमारा अच्छे से गर्म हो जाए। यहाँ पे फुल क्रीम मिल्क दूध लिया है मैंने और ये भैंस का दूध लिया है मैंने। आप गाय के दूध से क्या है, एकदम थिकनेस नहीं आती है और इसलिए मैंने यहाँ पे भैंस का ही दूध लिया है, लेकिन फुल क्रीम वाला दूध लिया है। इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है और आप भी मत करिएगा, बिल्कुल भी पानी नहीं तो आइसक्रीम में वो मज़ा नहीं आएगा जो हमारे मार्केट के टेस्ट में आता है। और इस तरीके से हम इसको कंटिन्यू चलाते जाएंगे। यहाँ पे दूध मेरा देखिए अच्छे से बॉईल हो चुका है और जो भी यहाँ पे मलाई निकली थी वो मैंने इसी में ऐड कर दी है। साथ में कुनारी में जो दूध लगा था उसको इस तरीके से हटाते हुए मैंने इसी में मिक्स करती गई थी, जिससे ये जो हमारी रबड़ी और दूध गर्म होगा और रबड़ी बन के तैयार होगी वो एकदम मलाईदार ही आएगी। देखिए यहाँ पे आपको मलाई दिख भी रही होगी पूरे चमचे के ऊपर। अब इस तरीके से हमारी ये बन के तैयार है। अब इसमें हम अपनी और भी चीज़ें ऐड कर देंगे जो हमें ऐड करना है। यहाँ पे एक बार और अच्छे से हम चला लेंगे। यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं करूँगी, ड्राई फ्रूट्स मैं लास्ट में ऐड करूँगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर मीठा ऐड कर दिया था, तो मीठा आप अपनी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की कटोरी ली थी, हाफ फुल भरी, फुल नहीं भरा था उसको, हाफ ही मैंने इसमें ऐड किया था क्योंकि ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप अपने हिसाब से मीठा ऐड कर दीजिएगा। अब चीनी को यहाँ पे अच्छे से मिक्स होने के लिए छोड़ देंगे और यहाँ पे चीनी हमारी अच्छे से मिक्स हो चुकी थी और इस तरीके से इसमें जो मलाई आई हुई थी तो उसको भी हम इसी तरह से मिला देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसी तरीके से चलाना है। इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स अभी ऐड नहीं किए, आप चाहो तो इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो जो आपको आ, खाने में अच्छे लगते हो, लेकिन मैंने बिल्कुल भी ड्राई फ्रूट्स ऐड नहीं की है। चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, दूध में अच्छे से मिक्स मिक्स हो चुकी है और दूध का कलर भी देखिए आप एकदम तरीके से चेंज हो चुका है। यहाँ पे अब मैंने इलायची पाउडर ऐड किया है, ज़्यादा नहीं किया है, आधा चम्मच के करीब मैंने इलायची पाउडर ऐड किया है। आप थोड़ा एक चम्मच भी ऐड कर सकते हो, मैंने आधा छोटे चम्मच ही ऐड किया है, आप चाहो तो एक चम्मच भी ऐड कर सकते हो इसमें, क्योंकि इलायची का फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस आइसक्रीम में। तो यहाँ पे इलायची पाउडर ऐड करने के बाद दूध मेरा अच्छे से गर्म हो चुका है, गैस को मैंने एकदम बंद कर दिया था और ये देखिए दूध मेरा एकदम रबड़ीदार मलाईदार बनके तैयार हो चुका है। यहाँ पे हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे और रूम टेम्परेचर पर ही हम इसको ठंडा करेंगे। अगर आपको जल्दी ठंडा करना है तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिएगा, लेकिन मैं यहाँ पे इसको रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। तो यहाँ पे दूध जो अब इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और एक बर्तन में ही हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। आप चाहो तो इसी तरीके से कढ़ाई में भी इसको ठंडा कर सकते हो। अब यहाँ पे आसपास जितना भी लगा हुआ था किनारी पर मैंने इसको हटा के दूध में ही मिक्स कर दिया है और इसको हवा में एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो इसमें एक अलग ही थिकनेस आ जाएगी। तो यहाँ पे इसको हम फिर जमाने के लिए रख देंगे। आप अपने हिसाब से किसी भी बर्तन में इसको जमा कर रख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैंने एक बाउल में ठंडा होने के लिए रख दिया है और ये रूम टेम्परेचर पर रखा है। आप चाहो तो जल्दी ठंडा करना है तो फ्रिज में इस प्रकार से हमें इसको थोड़ा सा इस तरीके से छोड़ देना है ठंडा होने के लिए, और ये आराम से ठंडा हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, 10 से 15 मिनट लगेंगे और एकदम ये रूम टेम्परेचर पर ही ठंडा हो जाएगा।
और ठंडा होने के बाद यहाँ पे देखिए अब हम इसमें और चीज़ें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने काजू और बादाम लिए थे, इनको मैंने मिक्सी जार में दरदरा सा पीस लिया है। आप काट के भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो दरदरा पेस्ट है उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और बच्चे भी आजकल जो ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं वो भी आराम से खा लेंगे आपके, तो क्योंकि उनको दिखाई ही नहीं देंगे इसमें। और उसके बाद थोड़ी सी मैंने टूटी फ्रूटी जो होती है उनको भी ऐड कर दिया। अगर आपको इनका टेस्ट पसंद नहीं है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने टूटी फ्रूटी के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो ड्राई फ्रूट्स मैंने थोड़े इसमें ऐड कर दिए हैं, थोड़े से मैंने बचा के रख लिए हैं, आइसक्रीम जमाने के काम में आएंगे। और देखिए ठंडा होने के बाद एकदम रबड़ीदार मलाईदार बन के तैयार हो गया है। और यहाँ पे मैंने ग्लास लिए हैं, आप चाहो तो किसी भी डब्बे में या कंटेनर में भी इसको सेट कर सकते हो, लेकिन मैंने इस तरीके से ग्लास में सेट किया है। तो इसमें मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं। नीचे काजू बादाम लिए थे, आप अपनी चॉइस के हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड ले सकते हो। और इनको काट कर भी आप बारीक चॉप करने के बाद भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने जो ग्लास में थोड़े से नीचे से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए थे, क्योंकि खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है, साथ में आइसक्रीम में जो मुँह में भी आएगी वो भी बहुत टेस्टी लगेगी। अब हम सारे जो ग्लासेस लिए हैं उनको फिल कर देंगे और जितनी क्वांटिटी में आपको इसको फिल करना है उस हिसाब से इसमें डालते जाइएगा। यहाँ पर मैंने छः, पाँच से छः लोगों के लिए ही सेट किया है, आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। यकीन मानिए ये बहुत ही टेस्टी लगती है। हम मार्केट की आइसक्रीम इसके सामने फेल हो जाएगी अगर आप इस तरीके से घर पे ही इसको तैयार करोगे। और खाने में भी टेस्ट में भी कोई फ़र्क नहीं आता है, सेम वही लगती है और फटाफट से बनके तैयार हो जाती है। अब सारे ग्लासेस को मैंने इसमें फिल कर दिया है। अब यहाँ पे इस तरीके से हम इसको पैक कर देंगे, जिससे जो हमारी आइसक्रीम है अच्छे से सेट हो जाएगी। और सेट होने के लिए हम ओवरनाइट इसको फ्रीज में रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने स्टिक थोड़ा सा चेक करती हूँ, इसमें स्टिक लगा दूँगी। अगर आपको स्टिक नहीं लगाना है तो आप इसी तरीके से इसको रख सकते हैं फ्रिज में जमने के लिए। लेकिन यहाँ पे मैंने थोड़ा सा थोड़ा सा कट लगा लिया था चाकू की हेल्प से और इसमें हम स्टिक लगा देंगे। ये बच्चों को ये भी बहुत अच्छी लगती है और साथ में हेल्दी भी रहती है, टेस्टी भी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरी इस आइसक्रीम को। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपको मेरी ये ईजी और टेस्टी रेसिपी कैसी लगी। अब यहाँ पर मैंने जो सारी ग्लासेस थे उसमें इस तरीके से स्टिक लगा दिया है। अब इसको हम फ्रीजर में रख देंगे और ओवरनाइट के लिए ही हम इसको फ्रीजर में रख देंगे सेट होने के लिए। अब यहाँ पे मैंने इसको ओवरनाइट के लिए सेट करने के लिए रख दिया था। अब इस तरीके से हम ग्लासेस को खोलेंगे, इस तरीके से हटा देंगे इसको और इसको खोल के देखेंगे, एकदम अच्छे से सेट हो जाती है ओवरनाइट में ही और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बच्चों को भी बहुत पसंद आई, बच्चों या बड़ों को भी बहुत पसंद आई। आप इसको कभी भी बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगती है। ये देखिए मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ। इस तरीके से मैं निकाल लिया, ईज़िली ये निकल के भी आ जाती है। आप चाहो तो एयर कंटेनर में या किसी भी शेप में इसको बना के तैयार कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, हेल्दी लगती है। मार्केट की आइसक्रीम भूल जाओगे अगर आप इस तरीके से एक बार इस आइसक्रीम को ट्राई करके देखोगे। रबड़ीदार और मलाईदार केवल एक किलो दूध से ही बन के तैयार हो जाती है। इस तरीके से देखिए इसका लुक इस तरीके से आता है। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आप ट्राई करते हैं, आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल पर आकर फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा और अच्छे से कमेंट करके करके बताइएगा आपको मेरी ये वाली रेसिपी कैसी लगी। इसको मैं गार्निश कर रही हूँ टूटी फ्रूटी से, क्योंकि बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है टूटी फ्रूटी। आप कैसे भी इसको गार्निश कर सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा मेरी इस रेसिपी को। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो लेकर आ गई हूँ आज आपके साथ मैंगो की बहुत ही इजी और बहुत ही सरल तरीके से बनने वाली रेसिपी। जी हाँ, मैंगो आइसक्रीम की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही सरल तरीके से मैंने इसको बनाया है, खाने में भी बहुत टेस्टी बनी थी। तो यहाँ पर एक मैंगो ले लिया है। यहाँ पे एक मैंगो से लगभग आठ कप समझ लीजिए, आठ कप के करीब जो हम बर्तन में जमाते हैं, आठ लोगों के लिए आइसक्रीम बन चुकी थी। और एक आम ही लिया है, आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा आम भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने जो मैंगो लिया है उसके पीसेस में कर लिया था। इस पीसेस को मैंने इस तरीके से कट ला के बहुत ही छोटे-छोटे पीसेस में मैं कर लूँगी। यहाँ पे मैं इस वाले जो एक साइड है उसको मैं छोटे पीसेस में कर लूँगी और यहाँ पे कट लगाने के बाद इसको स्पून की मदद से मैं इस तरीके से निकाल लूँगी। ईजिली ये आराम से निकल जाता है और छोटे-छोटे पीसेस ही यहाँ पे ऐड करना है। अब यहाँ पे ये छोटे पीसेस को मैंने ऐड कर दिया है, इसको रख देंगे हम एक साइड में और बाकी का जो मैंगो बचा हुआ था उसका भी मैं पल्प निकाल लूँगी। तो बाकी का जो हिस्सा बचा हुआ है इसका भी मैं पल्प निकाल के एक अलग बर्तन में रख लिया था। तो इस तरीके से मैं रख लिया है इसको। अब ये बहुत ही इजी तरीके से मैं बताने वाली हूँ, बहुत ही आप फटाफट से इसको बना के तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है और इसमें जो मैंगो के पल्प निकाला हुआ था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, सिर्फ जो पल्प निकाला हुआ था वो मैंने ऐड कर दिया है और यहाँ पे चीनी मिक्स कर देंगे। अब मीठा आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ऐड कर सकते हैं, आपको कम या ज़्यादा जिस तरीके से पसंद है। तो यहाँ पे मैंने दो स्पून ऐड किया था। अब यहाँ पे है फुल मलाई वाला दूध लेंगे। तो यहाँ पे ये मलाई है देखिए पूरे, और आधा ग्लास ही मैंने यहाँ पे दूध लिया है क्योंकि मेरा जो मैंगो था वो एक था, तो यहाँ पे मैंने आधा ग्लास ही लिया है। आधा ग्लास में से मैंने पहले थोड़ा सा ऐड कर दिया है और दो से तीन टेबल स्पून इसमें बचा लिया है। अब यहाँ पे थोड़े से मैं काजू ऐड कर दूँगी, बच्चे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं, आइसक्रीम में डाल दीजिएगा तो ये आराम से खा भी लेंगे। अब बिना पानी डाले हुए हम इसको पीस लेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारा बनके तैयार है। पानी ऐड नहीं करना है, सिर्फ दूध ही ऐड करना है और दूध से ही आराम से बनके तैयार हो जाता है। और मलाई भी साथ में ऐड कर दीजिएगा, फुल मलाई वाला दूध ऐड करना है। अब यहाँ पे जो छोटे छोटे पीसेस ऐड किए थे मैंगो के, कट करके रखे थे, वो इसमें ऐड कर देंगे। जब ये मुंह में आते हैं ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है और इसके बाद यहाँ पे अब हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। यहाँ पे मैंने इस तरीके से मीडियम साइज़ के कप ले लिए थे, आप किसी में भी इस आइसक्रीम को जमा कर रख सकते हो। अब यहाँ पे चार कप लिए थे मैंने, पर ये बन चुकी थी, आठ कप के करीब ही बनी थी, आठ मैंने जमाए हुए थे ये। तो यहाँ पे अब थोड़े से ड्राई फ्रूट्स हैं, काजू है, पिस्ता है, बादाम है, सिर्फ यही ड्राई फ्रूट्स लिए थे मैंने, छोटे इनको चॉप कर लिया था बारीक। और इनको ऐड करने के बाद अब जो हमने बनाया हुआ है, पेस्ट बनाया हुआ है मैंगो का, वो इस कप में ऐड कर देंगे। फुल नहीं भरना है, इस क्वांटिटी में हम इसको भर लेंगे, एक स्पून के करीब इसको खाली रखेंगे। और यहाँ पे सारे कप जो हैं मेरे रेडी हो चुके थे। आप अगर किसी बर्तन में जमाना चाहते हो इसको तो वो भी कर सकते हो। अब ये यहाँ पे फोर है, ये मैंने एक बड़े साइज का ले लिया था और इसमें भी हम इसको ऐड कर देंगे। और ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई थी, घर में सबको ही पसंद आएगी, खास करके बच्चों को मैंगो, गर्मियों के सीजो सीज़न में mangoicreamathome बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। अब यहाँ पे ये सिल्वर फॉल ली हुई थी, सिल्वर फॉल लेना है यहाँ पे और इसको इस तरीके से हम पैक कर देंगे, पूरा अच्छे से हम पैक कर देंगे इसको। और यहाँ पे थोड़ा सा कट लगाते हुए हम स्टिक लगा देंगे। स्टिक यहाँ पे थोड़ा सा कट किया मैंने और सब में ही स्टिक लगा देंगे। और गर्मियों के सीज़न में अगर mangoicream कुछ ठंडा ठंडा खाने का मन हो तो फटाफट से mangoicream इस तरीके से बनाइए। यकीन मानिए बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और जो mangoicream है ये सबको ही बहुत पसंद आई थी, घर में सबकी ही फेवरेट बन गई थी। और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस आइसक्रीम को आप, यकीन मानिए सबको ही बहुत पसंद आने वाली है। अब यहाँ पे जो स्टिक है वो मैंने इस तरीके से लगा दी है। अब इसको हम ओवरनाइट के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया था और ओवरनाइट फ्रिज में रखने के बाद ये अच्छे से जम जाती है और देखिए एकदम ही जम चुकी है। अब यहाँ पे मैंने फ्रिज से निकाल के हम इसको आ, आ, जो आ, ये ग्लास में इसको जमाया हुआ था वो इस तरीके से हटा लेंगे। और देखिए बहुत ही जो ड्राई फ्रूट डाले हुए थे वो नीचे आ गए थे। अगर आपके बच्चे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं तो यहाँ पे आप उनको पीस कर भी ऐड कर सकते हैं या बिल्कुल ही बारीक चॉप ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये मेरी मैंगो आइसक्रीम बनके तैयार है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरी ये वाली रेसिपी पसंद आए, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। पसंद आए तो फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। यकीन मानिए बच्चों क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। बहुत ही ईजी तरीके से मैंने आपके साथ शेयर की है। सिर्फ 10 मिनट में ही आइसक्रीम बनके तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय।